परम आदरणीय चोपड़ा साहब हमारे विशिष्ट अतिथि और एक बहुत ही जाबाज भारत के नागरिक सेवक और लोगों के लिए मिसाल वैद्य साहब, सामने उपस्थित सभी विशिष्ट अतिथिगण, Noble Foundation के शर्मा जी, Noble Foundation की शिक्षिकाएँ और सेवक और प्यारे बच्चों, कभी भी तकलीफ होती है किसी भी उम्र में तो माँ याद आता आती है, और अगर ज़्यादा तकलीफ होती है तो नानी याद आती है, मतलब माँ की माँ याद आती है हमें। हम आज यहाँ एकत्रित हुए हैं महिला शक्ति, महिला उपलब्धि को रिकग्नाइज करने के लिए। लेकिन मेरा ये विश्वास है कि जैसे एथलीट्स जो एथलेटिक्स में होते हैं, उनके दर्द की मंजिल वहाँ से शुरू होती है जहाँ आम आदमी की ख़त्म होती है, क्योंकि उन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा तकलीफ सहनी पड़ती है। तो महिला की जो अचीवमेंट की मंजिल या दर्द की मंजिल वहाँ शुरू होती है जहाँ हम पुरुषों की ख़त्म होती है, क्योंकि वो जो भी अचीव करते हैं अपने जीवन में, वो परिवार, घर, समाज को संभालते हुए, उनकी सेवा करते हुए, उनकी सारी जो ऑब्स्टिकल्स हैं, जो हम उन पे रुकावटें डालते हैं, उन सब को तोड़ते हुए वो फिर वहाँ से अपनी अचीवमेंट शुरू करती हैं। तो मेरा तो विश्वास है कि यहाँ जितनी महिलाएँ बैठी हुई हैं वो सब इस आदर का और इस सम्मान की पात्र हैं, और उधर जो महिलाएँ बैठी हुई हैं उन्होंने उस मंजिल से आगे जाकर अपने जीवन में अचीवमेंट्स की हैं। संस्कृत में श्लोक है जो कहता है, त्वयेत धार्यते विश्वं त्वयेत सृज्यते जगत त्वयेत पाल्यते देवी त्वमत संत च सर्वदा। ये माँ दुर्गा की प्रार्थना है। और हम सबको पता है कि जब पूरे सभी भगवानों को वो किसी युद्ध में हार जाते हैं, उन्हें स्वर्ग से निकाल दिया जाता है या कोई उनको तकलीफ होती है, तो फिर भी उन्हें बचाने वाली शक्ति होती है, और वो शक्ति सभी देवताओं की शक्तियों का सम्मिश्रण है, और तभी माँ दुर्गा का प्रादुर्भाव होता है। हमारे सिख ग्रंथ में भी है कि समीघट आए भोगवे पियारा विची नारी पुरुख सब सोई। मेरी पंजाबी उतनी अच्छी नहीं है, शायद आपको समझ आ गई होगी दोनों कि मेरी पंजाबी भी अच्छी नहीं है, लेकिन जो मैंने कहा वो भी समझ आ गई होगी कि ईश्वर उस प्यारे के पास पुरुष और स्त्री दोनों बराबर हैं। लेकिन आज जैसा हम देख रहे हैं और जैसे माननीय हम चोपड़ा साहब के साथ बात कर रहे थे कि आज महिलाएँ आगे आ रही हैं। कल आईएएस की परीक्षाओं में सेकंड रैंक पे एक महिला रही और उसने पहले 25 में एक महिला है जिसके पिता किसान हैं, पहले 25 में आठ महिलाएँ हैं। तो महिलाओं को रोकने वाला कोई नहीं है, महिलाओं को रोकने वाली खुद महिलाएँ हैं। और एक छोटी सी कहानी है, एक मेजर जनरल साहब ने लिखा था कि कश्मीर के बारामुल्ला में 2004 में एक बार एक सैनिक की लैंडमाइन में उसको उसकी एक्सीडेंट हो गई थी रात में साढ़े बारह बजे। और एक मेजर जनरल राज मेहता हैं, उन्होंने ये कहानी लिखी है कि कैप्टन देविका गुप्ता थी जो डॉक्टर थी उस वक्त ड्यूटी पे, उन्होंने इन्हें फ़ोन किया कि इस तरह से एक्सीडेंट हुआ है, मैंने इस सैनिक को 150 स्टिच लगाए हैं क्योंकि उसकी सारी पेट की अतड़ियां बाहर हो गई थी और इसको अभी रात में ही श्रीनगर के बेस हॉस्पिटल में ले जाना है, नहीं तो इसकी जान बचानी मुश्किल होगी। तो जनरल साहब ने उसको एक जो आर्मर्ड कार होती है, जो बख्तरबंद गाड़ी होती है, वो कहा कि ये आपको ले जाएगी। उन्होंने कहा नहीं, इसमें नहीं ले जा सकूंगी मैं, क्योंकि मुझे हाथ में उसकी ड्रिप पकड़ के साथ ले जानी पड़ेगी और इस बख्तरबंद गाड़ी में उतनी जगह है नहीं। तो खुली जीप में इन अ, कैप्टन देविका गुप्ता रात में साढ़े बारह बजे वहाँ से चली। उनकी जो पेट्रोल जीप थी वो रास्ते में ख़राब हो गई, श्रीनगर के पास पाटन कोई जगह है, उसके पहुँचते पहुँचते तो वो खुद अकेली उस जीप में ड्राइवर के साथ वहाँ पहुँची। और जब जनरल साहब ने मना किया कि मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, तो उसने नहीं जाने दूंगा, उन्होंने कहा कि इस सैनिक की ज़िंदगी मेरे हाथ में है, I am the GOC at this moment because I am the doctor, you can court martial me later on, आप बाद में मेरे खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लीजिए, लेकिन इसकी जान तभी बचेगी जब मैं ले जाऊंगी। और उन्होंने लिखा है कि सवेरे साढ़े चार बजे उसका फ़ोन आया कि इसका ऑपरेशन हो गया, मैं भी ऑपरेशन में साथ थी और इसकी जान बच जाएगी। और फिर उन्होंने लिखा है कि that tigress, उनको टाइग्रेस कहा, that tigress was six months she was carrying a child.
इस तरह का जज्बात जो है वो महिलाओं में है और जीतने की शक्ति है उनमें। मैं बीच बीच में जाता हूँ बॉर्डर पे, एक राजाताल बीएसएफ का छोटा सा कैंप है। सर्दियों में, गर्मियों में रात 12 बजे तक महिलाएँ कंधे पे इंसास राइफल लेकर पेट्रोल कर रही होती हैं। तो महिला शक्ति तो वहाँ शुरू होती है जहाँ मैं मानता हूँ कि हम पुरुषों की जो लिमिट है वो ख़त्म होती है। तो एक छोटा सा शेर है और वो माँ के लिए है, क्योंकि हर चीज़ जो हमें बचाती है उसको हम माँ बोलते हैं, धरती माँ बोलते हैं, भारत को हम माँ बोलते हैं। और कुछ दिन पहले अर्थ डे हुआ था, अर्थ डे हम सेलिब्रेट करते हैं। ये हमारी I think this is arrogance on the part of us human beings कि जो धरती हमें सपोर्ट करती है, जो धरती हमें सस्टेन करती है, उसके लिए हम उसका बर्थडे मनाते हैं। हमारी ज़िंदगी उस पर निर्भर है, उस अर्थ की ज़िंदगी हमारे पे निर्भर नहीं है। हम अर्थ को बर्बाद करेंगे तो नुकसान हमारा होगा। ये माइंडसेट जो है, जो हम माता और शक्ति, इसकी जो हमारे मन में जो कल्पना है, वो धीरे धीरे बदल रही है। और उसके बदलने में हमारा बहुत रोल नहीं है, उसके बदलने में जो जुझारू महिलाएँ हैं जो अपने लिमिट से बाहर जाकर लड़ रही हैं। एक माँ जिसने अपने बेटे को खोया और पूरे सिस्टम से लड़ गई और जीत गई, ये जज्बा है महिलाओं का। एक छोटी बच्ची जो वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करके अब बोलती है कि मैं और रिकॉर्ड्स कायम करूंगी, ये जज्बा है महिलाओं का। और हमारे सामने जो बच्चियां बैठी हैं उनको यही कहूंगा कि कोई लिमिट नहीं है। खुद को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदी से ये पूछे, बंदा नहीं बोल रहा हूं, बंदी से ये पूछे, बता तेरी रजा क्या है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि मेरी खुशकिस्मती है कि इस समारोह में मैं शामिल हो पाया और मैं यहाँ आज जो अवार्डीज़ हैं और जो बच्चे हैं और जो प्रेजेंट हैं उन सबसे मैं इंस्पायर हुआ। आप सबका बहुत धन्यवाद। इसी तरह हमें देश को, समाज को ऐसे बदलना है कि हमारा भारत देश एक सशक्त, मजबूत और दुनिया के लिए एक मिसाल, मिसाल कायम हो, जहां सोसाइटी में सभी बराबर हों, सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हों। आप सबको बहुत धन्यवाद, बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद।
Thank you so much. और अब मैं अनुरोध करना चाहूँगी DGP Jammu and Kashmir IPS आदरणीय श्री डॉक्टर।
बहुत लंबा प्रोग्राम हो गया है और एक रिक्वेस्ट मैंने राजेंद्र शर्मा जी से करी थी, पर उन्होंने कहा मैं ही ये अनाउंस करूं। एक तारीख को हम यहाँ पर इसी हॉल में, सभागार में एक और प्रोग्राम करने वाले हैं, जहाँ हमारा एक जुनून है, पागलपन है, जिसको हम वर्टिकल गार्डन बोलते हैं, ग्रीन प्लास्टिक इनिशिएटिव। आपने income tax का दफ्तर देखा होगा, उसका हुलिया बदल गया है, वो डरावने एक स्वरूप से एक फ्रेंडली फूलदार स्वरूप हो गया है। गुरुद्वारा दुख निवारण में, डेढ़ सौ स्कूल्स में, कई सोसाइटीज़ में, भारत भारत विकास परिषद में, चंडीगढ़ में, अमृतसर में, हर जगह वर्टिकल गार्डन्स अब लग रहे हैं। उसी सिलसिले में हम एक यहाँ प्रोग्राम करने वाले हैं, जिसमें हम जो भारत सरकार ने मीजल्स रुबेला प्रोग्राम को, वैक्सीनेशन प्रोग्राम को पंजाब में लॉन्च किया है, उसको सपोर्ट करने के लिए, टैक्स अवेयरनेस के लिए। तो आज बच्चों का प्रोग्राम जो इनका जो कार्यक्रम था वो इतना अच्छा था कि मैंने शर्मा जी को ये रिक्वेस्ट किया है कि हमारे एक तारीख को जो छः बजे जो प्रोग्राम होगा इसी सभागार में, उन बच्चों को हमसे, हमारी तरफ से रिक्वेस्ट करें कि वो भी अपनी परफॉर्मेंस हमारे प्रोग्राम में करें। तो ये छोटी सी बात मैं शेयर करना चाहता था और शर्मा जी का और Noble Foundation का मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने हामी भर दी है, तो ये हमारी खुशकिस्मती है। आप सबका बहुत धन्यवाद।